Hello everyone, good afternoon, नमस्कार, जय हिंद, राधे राधे, जोहार। एक बार फिर से स्वागत है आपका wifistudy पे, which is a part of Unacademy. और आज लगातार हम लोग जुड़े हैं दोपहर दो बजे, जो mock test नंबर फाइव, यानी रेगुलर mock test लगा रहे हो, मॉक देख रहे हो भाई। मॉक मतलब संभावित प्रश्न जो होंगे, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन होंगे कि क्या बन सकता है सीबीटी टू के लिए सवाल आपके लिए, कैसे कैसे सवाल बनाए जा सकते हैं। और ये तीस में मॉक, तीस में कम से कम एटलीस्ट पच्चीस तो आनी चाहिए, पच्चीस छब्बीस तो आनी चाहिए बिल्कुल, है ना। तो किनको लगता है सर कि आज ये जो तीस सवाल आप मॉक देखते हो यहाँ पे, वो वाकई में आपको पच्चीस सत्ताईस चौबीस बन जाता है? कितने से बच्चे हैं जरा बताइएगा। चलिए, खुश रहो बच्चे, गगन यादव जी खुश रहो, मस्त रहो, गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून, नमस्कार, है ना। और मैं आपका जीएस educator Rohit Kumar स्वागत करता हूं अनअकैडमी पे। क्यों अनअकैडमी पे? क्योंकि हमारे क्लासेस प्लस की बारह चालीस पे शुरू हो गई है, आप वहां ज्वाइन कर सकते हो। प्लस वेरीफाइड educator, इसके अलावा स्पेशल क्लास सिक्स पीएम पे, वहां आइए, जो रिवीजन सीरीज चल रहा है, बहुत फायदा, सुबह दस पांच पे जो पचास में पचास देखते हैं, है ना, ठीक है भाई। इसके अलावा जो बैच शुरू हुआ है आठ अप्रैल से, कितने बजे? बारह चालीस पे, ये बहुत बेनिफिट होगा, याद रखिएगा, जब लास्ट समय में आपको लगेगा कि अब कैसे रिवीजन करें, ठीक है। तीस मार्च के बैच शुरू हुआ, आप यहाँ ज्वाइन कर सकते हैं हमारे साथ SSC कैटेगरी में, जो फाइव पीएम पे मेरे भाई। अभी आज पंद्रह अप्रैल लास्ट ऑफर है, इस ऑफर का फायदा उठाइए, धुआंधार तरीके से जुड़िए हमारे साथ अनअकैडमी पे, ठीक है। अगर आप आपका खत्म हो रहा है तो भी आपको ये ऑफर का फायदा मिलेगा, ठीक है। दो बैच शुरू हुआ है तेरह तारीख को, ये दोनों बैच में अपने आप को एनरोल कर सकते हो, आज का डाउट अपना डाउट पूछ सकते हो अनअकैडमी पे। इसके अलावा जब भी ज्वाइन करें तो आइकॉनिक पे जुड़े, जिससे आप जिसके भी क्लास में जाओगे, maths, reasoning, English, GK, GS, आप आराम से बात कर सकते हो। चौबीस तारीख को कॉम्बैट होगा, और ये कॉम्बैट की सबसे बड़ी खूबी क्या है कि मेगा कॉम्बैट है, SSC बेस पे होगा, जहां पे लैपटॉप, मोबाइल सब कुछ मिलेंगे आपको, हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप, ठीक है। दोनों लैंग्वेज में साठ मिनट में साठ सवाल SSC के बेस पे। हमारा रेफरल कोड क्या है? B A B A one zero, चाहे प्लस की बात करें या फिर आइकॉनिक की बात करें, दोनों में एप्लीकेबल होगा। फुल लेंथ टेस्ट सीरीज सोलह अप्रैल को होगा मेरे भाई, ग्यारह बजे सुबह, पार्टिसिपेट जरूर करिएगा। इन अप्रोप्रिएट कंटेंट को लेकर आप क्लेम कर सकते हो। आइए सवाल नंबर वन की बात करें, बहुत आसान सवाल है।
कहता है सर संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार कैग केंद्र के खातों से संबंधित अपनी ऑडिट रिपोर्ट राष्ट्रपति को प्रस्तुत करता है? As per which article of the constitution the CAG submits his audit reports relating to the accounts of centre to president? क्या होगा क्वेश्चन नंबर 1, 148, 149, 150, 151, क्या होगा बताइए? बहुत आसान सवाल है, क्या होगा? चलिए वन फोर, वन फिफ्टी वन, एक सौ इक्यावन है मेरे भाई। सर बिहार बोर्ड का क्लास नहीं होता। भैया बेटा बिहार बोर्ड का ही क्लास हो रहा है। जो बच्चे टेंथ पास किए हैं वो इलेवेंथ में जाएंगे ना, उसी की तैयारी चल रही है इलेवेंथ ट्वेल्थ की। सिलेबस पता ना है क्या आपको? सिलेबस देख के आना है ना। तो वन फोर, अब एक चीज समझिएगा कि कैग अपना रिपोर्ट राष्ट्रपति को देगा, राष्ट्रपति इस रिपोर्ट को संसद में रखेगा और फिर इस रिपोर्ट पर चर्चा करने के लिए, इस रिपोर्ट पर चर्चा करने के लिए पब्लिक अकाउंट कमेटी का गठन की जाती है, पीएससी की गठन की जाती है, पैक की। अब पैक की गठन की जाती है जिसमें 15 लोकसभा से, 7 राज्यसभा से, और पब्लिक अकाउंट कमेटी की नियुक्ति कौन करता है? लोकसभा स्पीकर करता है, लोकसभा स्पीकर करता है। तो चीजों को समझिएगा कि कैग अपना रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपा, राष्ट्रपति संसद को सौंपेगी, उस रिपोर्ट को क्रॉस चेक करने के लिए पब्लिक अकाउंट कमेटी लोक लेखा समिति की नियुक्ति होती है। लोक लेखा समिति में 22 सदस्य होंगे, 15 लोकसभा 7 राज्यसभा। इसकी नियुक्ति कौन करेगा? लोकसभा स्पीकर करेगा। ये किसको रिपोर्ट सौंपेगा? पीएससी, तो वो लोकसभा स्पीकर को सौंपेगा। एक सौ एक अड़तालीस से इक्यावन तक ही है, रटा क्यों नहीं देते इनको जब एक... तो इसीलिए कहते हैं ना कि हमारे क्लास में जब आते हो तो थोड़ा पेशेंस रखा करो। पढ़ा रहे हैं ना अभी कि क्लास खत्म हो गया, आपको भी, आप भी रॉकेट, रॉकेट के नोक पर बैठ के आते हो क्या? रॉकेट के नोक पर, नोक पर बैठ के आए हो क्या? लो रट लो, लो रट लो आज, हाँ रट लो आज, लो रट लो। 148 कहता है सर कैग की नियुक्ति, कैग के बारे में। 149 कहता है कि कैग का जो ड्यूटी है, कर्तव्य है, शक्ति है, ठीक है। और 150 कहता है कि संघ और राज्यों को खातों का विवरण राष्ट्रपति के अनुसार रखना पड़ेगा। और 151 कहता है कि संघ के खातों से संबंधित कैग की रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपी जाएगी, ठीक है।
तो 48 कैग का अपॉइंटमेंट राष्ट्रपति करेगा, एक सौ उनचास उनकी ड्यूटी है, 50 कहता है कि राष्ट्रपति के अनुसार संघ और राज्यों का डेटा रखेगा कौन? कैग, और इक्यावन में सौंपेगा, बस। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट, खेलों में उत्कृष्टता के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? Which award is given for excellence in sports? Jamna Lal Bajaj award, Arjun award, Tagore award, Murti Devi award. Question number 2। तो खेलों में उत्कृष्टता के लिए अगर पुरस्कार की बात की जाए तो अर्जुन पुरस्कार है। कब शुरुआत हुआ इसका? 1961 में, 1961 में। 1961 में, 1961 में अर्जुन पुरस्कार पहली बार 1961 में शुरू किया गया, जिसमें 20 प्रतिष्ठित खेल हस्तियों को इस सम्मान से सम्मानित किया गया। यानी पहली बार 20 लोगों को यह अवार्ड दिया गया था 1961 में, 1961 में। 1961 में, 1961 में। वायुमंडल के किस परत को ओजोनोस्फीयर भी कहा जाता है? Troposphere, mesosphere, stratosphere, exosphere. Question number 3, जल्दी। तो वायुमंडल की किस परत पर परत को ओजोनोस्फीयर कहते हैं? समताप मंडल को। क्यों कहेंगे? क्योंकि समताप मंडल में 90% ओजोन मौजूद है। 90% ओजोन मौजूद है किसमें? समताप मंडल में, 10% क्षोभ मंडल में मौजूद। तो आप इसे फोटो के जरिए देख सकते हो, क्योंकि फोटो आपको याद रहता है। या आप देख सकते हो कि 5 परत है वायुमंडल का, कौन कौन? ट्रोपोस्फेयर, जहां पर मौसमी घटनाएं घटेंगी, सारा कुछ बारिश बारिश सब होगा। इसके बाद स्ट्रेटोस्फेयर, जहां समताप मंडल जो बहुत शांत है, जहां पर वायुयान उड़ान भरेगा, यहीं पे ओजोन लेयर है जो यूवी रेज को रोकेगा, बचाएगा हमें। और फिर मेसोस्फीयर, मध्य मंडल, जहां पर उल्का पिंड टकराएगा। और कर्मन लाइन हमेशा याद रखना, थर्मोस्फीयर और मेसोस्फीयर के बीच में कर्मन लाइन है। क्या है? कर्मन लाइन है। और फिर एक्सोस्फीयर सबसे ऊपर, वायुमंडल अंतरिक्ष विलीन हो जाता है। ओजोन की बात करें, 16 सितंबर को ozone day, Dobson unit measurement करते हैं, ठीक है। आइए आगे, किसने श्रीलंका को भारत से अलग कर दिया? क्वेश्चन नंबर 4, बहुत आसान सवाल, बताइए।
तो किसने श्रीलंका को भारत से अलग कर दिया? पाक जल डमरू मध्य। कितने आसान सवाल है। गल्फ ऑफ खंबात कहां जाएगा भाई? खंबाती खाड़ी गुजरात में, और यही खंबाती खाड़ी में साबरमती, माही, नर्मदा, ताप्ती नदियां गिरती है, जो कहां है? गुजरात। जो कहां है? गुजरात। ठीक है, तो अब ये मैप देख सकते हो मेरे भाई कि मैप देखोगे तो कितने देश भारत से लगते हैं। अगर आप देखें तो आपको याद होगा कि अफगानिस्तान एक, पाकिस्तान दो, चाइना तीन, नेपाल चार, भूटान पांच, म्यांमार छह, बांग्लादेश सात। सात ऐसा कंट्री हैं जिसकी लैंड बाउंड्री लगती है और दो ऐसे कंट्री हैं जो बिल्कुल वाटर बाउंड्री है, तो श्रीलंका और सबसे छोटा कंट्री मालदीव है। सबसे छोटा कंट्री इधर मालदीव होगा अरब सागर में, जो सीमा लगेगी। तो दो ऐसे हैं जो केवल वाटर बाउंड्री, मालदीव और श्रीलंका। पाक स्टेट यहां दिखेगा आपको, बात समझ में आ रहा है? ठीक है, तो मालदीव सबसे छोटा। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के कार्यकाल से संबंधित है? Which article of Indian Constitution deals with the term of office of president? बावन, चौवन, अट्ठावन, छप्पन, क्वेश्चन नंबर पांच। चलिए, तो कार्यकाल पूछा, आप बावन लगा रहे हो। आपसे कार्यकाल पूछा है, टेन्योर पूछा, पांच साल टेन्योर पूछा है जो पांच साल होता है। आपने बावन लगा दिया, बावन से राष्ट्रपति का प्रोविजन है, चौवन से चुनाव, अंठावन क्वालिफिकेशन, कि राष्ट्रपति बनने के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन होगा, योग्यता क्या क्या होगा। ठीक है, तो ये सब कॉमन चीजें हैं, ये सब याद रखना पड़ेगा आपको। ये सब राष्ट्रपति का जो है वो याद रखना पड़ेगा। भाग पार्ट फाइव में है, इसकी चर्चा की गई है। ठीक है, तो बावन the president of India, तिरपन the executive power of the union, Bharat कार्यपालिका प्रधान होंगे। रियल एग्जीक्यूटिव की बात करें, रियल एग्जीक्यूटिव की बात करें तो ये पीएम हो जाएंगे। इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति का चुनाव, लेकिन राष्ट्रपति का चुनाव का तरीका क्या होगा? तो एकल संक्रमणीय पद्धति से चुनाव होता है, जिसमें से इलेक्टेड मेंबर पार्टिसिपेट करते हैं लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा। और छप्पन क्या है? Term of office of president, राष्ट्रपति के कार्यकाल पांच साल। ठीक है, आर्टिकल याद नहीं रहता है, आर्टिकल याद रखना पड़ेगा। और साठ क्या है? शपथ है, साठ शपथ है, इकसठ महाभियोग है, इकसठ क्या है? महाभियोग है। तो साठ और साठ को थोड़ा खींचिए, ये उनहत्तर हो जाएगा, तो ये उपराष्ट्रपति का शपथ हो जाएगा, उपराष्ट्रपति का शपथ हो जाएगा। ठीक है, हाँ संतावन से री इलेक्शन है ना। चलिए आगे देखिए, कौन सा विकल्प ऑपरेटिंग सिस्टम का एक फंक्शन नहीं है? Which of the following options is not a function of the operating system? Question number six, बताइए, बताओ क्या होगा। तो कौन सा विकल्प ऑपरेटिंग सिस्टम का एक फंक्शन नहीं है? डेटाबेस मैनेजमेंट, जबकि file management, process management, memory management, ये सब क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम का एक फंक्शन है। Option number D is correct. तो एक ऑपरेटिंग सिस्टम एक प्रोग्राम है जिस पर अनुप्रयोग प्रोग्राम क्या किया जाता है भाई? तो इंटरफेरेंस किया जाता है, एग्जीक्यूटेड किया जाता है। ठीक है, आगे देखिए, झूम खेती को आंध्र प्रदेश में क्या कहते हैं? आपको याद होगा परसों नरसों सीजीएल का पेपर था, डेट याद नहीं आ रहा है, शायद तेरह तारीख को, उनमें पूछा था झूम खेती के बारे में, बताइए क्या होगा? झूम खेती के बारे में बताइए क्या होगा, क्या होगा? देखो तो झार झूम खेती को आंध्र प्रदेश में पोडू कहते हैं। और पूछा था आपके पेपर में झारखंड के बारे में कि झारखंड में झूम खेती को क्या कहा जाता है, झारखंड में झूम खेती को क्या कहा जाता है? तो झारखंड में कुरुवा कहते हैं, कुरुवा, कुरुवा। झारखंड में झूम खेती को कुरुवा कहते हैं। ये पेपर में पूछा था सीजीएल में, आपको याद होगा। ठीक है, आई बात समझ में? तो झूम मतलब क्या होगा? शिफ्टिंग एग्रीकल्चर, कि जंगल को काट के साफ किया, खेती किया हम लोगों ने साल दो साल, वहां की उर्वरता खत्म हो गई, फिर हम कहीं और चले गए, कहीं और जंगल के बारे में तबाही मचाएंगे। ठीक है, तो झारखंड में कुरुवा। अब देखिए क्या क्या है, देखो वेवर और दहियार ये मध्य प्रदेश में बुंदेलखंड रीजन में कहते हैं, नॉर्थ ईस्ट रीजन में झूम कहते हैं, कितना अच्छा नाम है। बस्तर डिस्ट्रिक्ट की बात करें मध्य प्रदेश जो छत्तीसगढ़ रीजन में दीपा कहते हैं, क्या कहते हैं? दीपा कहते हैं।
और देखोगे तो सदर्न दक्षिण भारत में जाएंगे तो जारा और एरका, जारा और एरका कहते हैं। और राजस्थान में साउथ ईस्टर्न राजस्थान की बात करें तो बतरा बोलते हैं उसे, बतरा। और आंध्र प्रदेश जो सवाल मैंने पूछा वो पोडू, और hilly region of the Western Ghats of Kerala, यानी अब देखो केरला ये सब के पास तो कुमारी और विंगा, धावी, ओडिशा। ठीक है, पीडीएफ में आपको दिख जाएगा साफ साफ, जब आपको पीडीएफ मिलेगा तब वहां पे आप अच्छे से देख लेना। ठीक है, याद रखिए। आइए देखिए आगे, स्थानीय सरकार के केंद्रीय परिषद के अध्यक्ष कौन है? Who is the chairman of the central council of local government? राज्यपाल, प्रधानमंत्री, केंद्रीय मंत्री, मुख्यमंत्री। क्वेश्चन नंबर 8 बताओ। क्या बात है, क्या बात है। मतलब मुझे लगता है कि अगर मैं ऑप्शन यहां पर मुख्यमंत्री नहीं देता तो आप सही कर बैठते। देखो झटका लगेगा। यूनियन मिनिस्टर कौन है? यूनियन मिनिस्टर है। कौन है? केंद्रीय मंत्री। स्थानीय सरकार की केंद्रीय परिषद की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। इसका गठन भारत के राष्ट्रपति के आदेश द्वारा भारत के संविधान के दो सौ तिरसठ के तहत किया गया। दो सौ तिरसठ के तहत किया गया। मूल रूप से इसे स्थानीय स्वशासन के केंद्रीय परिषद के रूप में जाना जाता था। और देखिए ये क्या है, एक एडवाइजरी बॉडी है, सलाहकार निकाय है। इसमें भारत सरकार में शहरी विकास मंत्री और राज्यों के स्थानीय स्वशासन के मंत्री शामिल हैं। तो जो भारत सरकार के शहरी विकास मंत्री हैं वो मंत्री अध्यक्ष के रूप में कार्य करते हैं। ठीक है, क्लियर है। लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन के पप्पा कहते हैं, जनक कहते हैं। हाँ, अंतर्राज्यीय परिषद दो सौ तिरसठ में क्या है, केंद्र राज्य संबंध अंतर्राज्यीय परिषद की बात की गई है। आ जाओ आगे। भारत में कोरोमंडल तट स्थित कहां है? पश्चिमी घाट के साथ, पूर्वी घाट के साथ, स्वर्णरेखा नदी के किनारे या उपयुक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 9 जल्दी बताओ भाई, आसान है ये। पूर्वी घाट, कोरोमंडल की बात करता है, ये कोरोमंडल तट देखो तो यहां से यहां तक कोरोमंडल, और फिर आंध्र प्रदेश से लेकर ओडिशा तक नॉर्थ उत्तरी सरकार, और फिर आंध्र आंध्र प्रदेश से लेकर केवल उड़ीसा की बात करें तो उत्कल का मैदान, और कोंकण तट गोवा से लेकर कर्नाटक तक कोंकण तट, कर्नाटक के मंगलौर से लेकर कन्याकुमारी तक कहें तो मालाबार तट कहते हैं, और गुजरात को काठियावाड़ का मैदान कहते हैं, काठियावाड़ का मैदान कहते हैं, है ना, याद रखिएगा। आइए देखिए आगे, पंचायती राज संस्था भारत में किस कैसी प्रणाली है? केंद्र सरकार की एक प्रणाली है, ग्रामीण स्थानीय स्वशासन की प्रणाली है, प्रशासनिक प्रणाली है या कराधान की प्रणाली है? क्वेश्चन नंबर 10 बताइए क्या होगा जल्दी। तो पंचायती राज संस्था की बात करें मेरे भाई, रूरल लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, ग्रामीण स्थानीय स्वशासन, ग्रामीण स्थानीय स्वशासन। और आपको याद होगा कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे से इसे संवैधानिक दर्जा दिया गया, ग्यारहवीं अनुसूची में जोड़ी गई और 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को यह लागू हो गया। तो पहला राज्य राजस्थान ने लागू करने वाला, इसके बाद आंध्र प्रदेश, लेकिन तिहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद लागू करने वाला पहला राज्य कर्नाटक है, पहला राज्य कर्नाटक है, याद रखिएगा, ठीक है। Next, what is the nature of a real image? एक वास्तविक छवि की प्रकृति क्या होती है मिरर में? सीधा, उल्टा, दोनों या इनमें से कोई नहीं? क्वेश्चन नंबर ग्यारह। हाँ, नागौर राजस्थान के बगदरी विलेज, बिल्कुल। बोथ, बोथ कैसे होगा भाई? फोटो देख लो, फोटो। तो एक वास्तविक छवि की प्रकृति कैसा होगा? छोटा बनेगा, उल्टा बनेगा, लेंस के पीछे बनेगा, लेंस के पीछे वास्तविक और उल्टा, छोटा बनेगा और उल्टा बनेगा। कैसा बनेगा? छोटा बनेगा, उल्टा बनेगा, छोटा बनेगा और उल्टा बनेगा, ठीक है, याद रखिएगा, छोटा बनेगा और उल्टा बनेगा, देख रहे हो। चलो आगे देखो, मालदीव स्पोर्ट्स अवार्ड 2022 में किसे स्पोर्ट्स आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? क्वेश्चन नंबर 12 बताओ। मालदीव स्पोर्ट्स अवार्ड 2022 में स्पोर्ट्स आइकन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? हरभजन सिंह, युवराज सिंह, रोहित शर्मा, सुरेश रैना। क्वेश्चन नंबर 12। तो सुरेश रैना क्या है? सुरेश रैना, है ना। सुरेश रैना को मालदीव स्पोर्ट्स अवार्ड 2022 में स्पोर्ट्स आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्हें 16 अंतरराष्ट्रीय खिलाड़ियों के साथ नामित किया गया था, जिसमें पूर्व रियल मैड्रिड खिलाड़ी रॉबर्ट कार्लोस, जमैका के स्प्रिंटर असाफा पावेल और अन्य शामिल थे, ठीक है। नेक्स्ट, किसे कंप्यूटिंग के पिता के रूप में जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर 13।
बताइए। हाँ, बिलीव जो था book, believe in sports, Suresh Raina का बुक, बहुत बढ़िया, क्या बात है यार। देखो केवल परेशान किया, कंप्यूटर ना पूछे, क्या पूछे, कंप्यूटिंग के पिता चार्ल्स बैबेज। टिम बर्नर्स ली जरा बताइए, टिम बर्नर्स ली क्यों फेमस है? Tim Berners Lee, option number B, Tim Berners Lee, जरा बताना कमेंट बॉक्स में। तो चार्ल्स बैबेज एक अंग्रेजी गणितज्ञ, दार्शनिक, आविष्कारक और मैकेनिकल इंजीनियर थे, जो कंप्यूटर के पिता। इनका पहला कंप्यूटर किस नाम से जाना गया? एनालिटिकल इंजन। क्या जाना गया? एनालिटिकल, एनालिटिकल इंजन। और टिम बर्नर्स ली क्या होगा भाई? World wide web, W W W, W W W, ठीक है, डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। ईमेल का रेड टॉमलिंसन है, ईमेल नहीं होगा याद रखना। और जावा का गॉसलिंग, जावा का गॉसलिंग, ठीक है। नेक्स्ट, किस मानव निर्मित रेशों को कृत्रिम रेशा भी कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 14, बताइए, किस मानव निर्मित रेशम को कृत्रिम रेशा कहा जाता है? नायलॉन, रेयॉन, एक्रेलिक, पॉलिस्टर, तो किसे कहेंगे? रेयॉन कहेंगे। आसान सवाल है, रेयॉन को, है ना। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मतदान के अधिकार का उल्लेख किया गया है? Right to vote is mentioned in which article of Indian Constitution? Article two, three two four, three sixty eight, three sixty, three two six, question number 15। Comment जा रहा है क्या? बिल्कुल कमेंट आ रहे हैं, बस जवाब ना आ रहा है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मतदान के अधिकार का उल्लेख किया गया है? तो आसान सवाल 326, क्या है? 326। यानी आपको याद होगा कि इकसठवां संविधान संशोधन 1989 में राजीव गांधी 21 साल से घटाकर 18 साल कर दिए थे वोटिंग एज। 324 में इलेक्शन कमीशन की बात की गई, थ्री थ्री सिक्सटी एट में संशोधन अमेंडमेंट, और 360 में financial emergency, financial emergency, clear है? फाइनेंशियल इमरजेंसी, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, ज्वालामुखी विस्फोट कहां नहीं होगा? Volcanic eruption don't occur in Baltic Sea, Black Sea, Caribbean Sea, Caspian Sea. Question number 16, बताइए। वॉल्केनिक इरप्शन, ज्वालामुखी विस्फोट कहां देखने को नहीं मिलता है? बाल्टिक सी में, काला सागर में, कैरेबियन सागर में, कैस्पियन सागर में। क्वेश्चन नंबर 16, ओहो, किरण जी को चिंता हो गया कि ब्याह का उम्र 18 से 21 कर दिया है, तो टेंशन क्या है, नौकरी ले लो तब कर लेना, है ना, अच्छा तो है। आगे। बाल्टिक सागर, बाल्टिक सी, क्या होगा? बाल्टिक सी। एक चीज हमेशा समझिएगा, ज्वालामुखी उद्गार हर जगह ना होता है, ज्वालामुखी उद्गार हर जगह ना होता है। तो ज्वालामुखी विस्फोट कुछ निश्चित स्थानों पर होते हैं, अचानक भी नहीं होता है। इसका कारण यह है कि पृथ्वी की पपड़ी जो टेक्टोनिक प्लेट के रूप में जानी जाती है, एक स्लैब की श्रृंखला है, और जितने भी वॉल्केनिक इरप्शन हैं वो आपको 60% टेक्टोनिक प्लेटों के बीच देखने को मिलता है। कहां? प्रशांत महासागर में, जो रिंग्स ऑफ फायर है, रिंग्स ऑफ फायर। जबकि बाल्टिक सागर में पाई जाने वाली कोई भी टेक्टोनिक प्लेट नहीं है। यहाँ पे क्या है? बेसाल्टिक चट्टान है, इस कारण से ऐसा ना होता है, है ना। ठीक है, नेक्स्ट, जुड़वा पहाड़ियों की गुफा बराबर और नागार्जुनी कहां स्थित है? महाराष्ट्र, बिहार, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश। क्वेश्चन नंबर 17। चलो, आपको याद होगा ये सवाल कि भाई जो अशोक है, अशोक ने आजीवक संप्रदाय को, आजीवक संप्रदाय को बराबर की पहाड़ी दान में दी थी, जो बिहार के जहानाबाद में है, बिहार के जहानाबाद डिस्ट्रिक्ट में है। अब यहां पे बिहार के एग्जाम में पूछा गया, सीजीएल में भी पूछा एक बार कि यहां पे कितनी गुफाएं हैं? चार गुफाएं हैं। चारों का नाम क्या है कि करण चौपड़, करण चौपड़, सुदामा, लोमास ऋषि और विश्वकर्मा, और विश्वकर्मा। चार गुफाएं हैं। तो याद रखिएगा, बराबर और नागार्जुन की जुड़वा पहाड़ियां जो बिहार के जहानाबाद में है, चार गुफाएं स्थित हैं, जो किसे दिया गया था? तो आजीवक संप्रदाय को दान में दिया गया था। इस संप्रदाय को कौन मानता था? तो आपको याद है बिंदुसार मानता था। कौन मानता था? बिंदुसार मानता था। क्या बात है, मखलिक गोसाल, है ना, क्या बहुत बढ़िया। आगे देखिए, उच्चतम न्यायालय के अन्य न्यायाधीश कितने वर्ष की आयु में सेवानिवृत्त होते हैं? 62, 65, 65 और 6 years, whichever comes earlier, या depend on president. Question number 18, 18, बताइए क्या होगा? बहुत बढ़िया ठाकुर जी, बहुत बढ़िया, बताओ। तो उच्चतम न्यायालय के अन्य न्यायाधीश कितने वर्ष की आयु में सेवानिवृत्त होते हैं?
देखो एक चीज हमेशा याद रखिएगा, चाहे अदर जज पूछे या कुछ पूछे, सुप्रीम कोर्ट माने पैंसठ साल में रिटायर, हाई कोर्ट माने बासठ साल में रिटायर, चाहे वो लाख घुमाए क्वेश्चन कुछ भी दे, ठीक है, लाख पूछे आपसे, डजेंट मैटर। सुप्रीम कोर्ट मतलब पैंसठ साल में रिटायर कर जाएगा, हाई कोर्ट मतलब बासठ साल में रिटायर कर जाएगा, कहानी खत्म। क्योंकि पैंसठ वर्ष या छह वर्ष जो भी पहले है ना, वो किसके लिए? Election commissioner, chief election commissioner, CAG, UPSC. आगे देखिए नेक्स्ट, श्वेत क्रांति शब्द किससे संबंधित है? The term white revolution is related with क्या होगा? देवलीना जी ऑप्शन सी ना होता है जज के मामले में। तो श्वेत क्रांति, milk milk white revolution, Verghese Kurien नहीं, 26 नवंबर को मिल्क मनाते हैं ना हम लोग, आसान तो है बिल्कुल। आगे देखो, डॉक्टर समा रमन रमाचंद, डॉक्टर समा सना रामचंद गुलवानी किस देश में पहली हिंदू महिला सिविल सर्वेंट बनने के लिए तैयार है? Tajikistan, Pakistan, Saudi Arab, Uzbekistan. Question number 20 बताइए। डॉक्टर सना रामचंद गुलवानी किस देश में पहले हिंदू महिला सिविल सर्वेंट बनने के लिए तैयार है? क्वेश्चन आएंगे आपके, क्या होगा? सोचो, विडंबना देखो, पाकिस्तान के हैं, मतलब पाकिस्तान उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ है, कि, कितने अंतर हैं भारत और पाकिस्तान में। उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ है और ये हाल है, जबकि हमारे पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आजाद पहले से ही है, सोचो पहले से है, मतलब आजादी के छिहत्तर तिहत्तर साल में पहली बार सना पहले हिंदू लड़की जो एडमिनिस्ट्रेशन में जाएंगी, उर्दू मीडियम से शुरुआती पढ़ाई की, फिर अंग्रेजी में महारत हासिल की, पेशे से डॉक्टर हैं, यूरोलॉजी में प्रैक्टिस करती रही हैं। क्लियर है? ये है, सोचो, है ना। चलिए आगे देखिए, इसलिए कहते हैं टैलेंट किसी का मोहताज नहीं होता है, लड़का हो या लड़की हो, पढ़िए और झंडा गाड़िए और आप अपना और अपनों का, समझ रहे हैं ना, अपनों का मतलब पेरेंट्स भी आ जाएंगे, हम भी आ जाएंगे, गुरु हैं तो नाम रोशन करिए, है ना, बिल्कुल। चलिए आगे देखिए, कॉन्टैक्ट लेंस लेंस का आविष्कार किसने किया था? Enrico Fermi, Adolf Gaston, Eugen Fick, Stanford Fleming, Benoit Foureron. Question number 21।
Who invented the contact lens? Contact lens का आविष्कार किसने किया था? कॉन्टैक्ट लेंस का आविष्कार की बात करें तो एडोल्फ गैस्टन यूजन फिक ने किया था। क्यों किया था? क्योंकि एक्चुअली कहानी क्या है ना, ये एक नेत्र रोग विशेषज्ञ थे जिन्होंने कॉन्टैक्ट लेंस का आविष्कार किया। 1888 में सबसे पहले खरगोशों पर परीक्षण किया, सबसे पहले खरगोश पर परीक्षण किया, देखा खरगोश को दिख रहा है बढ़िया से, तब जाकर बोला भैया अब आदमी को दिखने लगेगा, है ना, याद रखना। नेक्स्ट, दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ उद्यान कौन सा माना जाता है? बहुत आसान, दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान, खंगचेंद जोंगा राष्ट्रीय उद्यान, कैबुल लामाजाओ राष्ट्रीय उद्यान, खीर गंगा राष्ट्रीय उद्यान। तो भाई एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कैबुल लामाजाओ, जो कहां पे? लोकटक लेक पे है, मणिपुर में। कहां? मणिपुर में है। और खीर गंगा राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश है, खीर गंगा राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश है, दिमाग लगा देना। खंगचेंद जोंगा ये सिक्किम है और किश्तवाड़ ये जम्मू कश्मीर है, ठीक है। तो किश्तवाड़ जम्मू कश्मीर और खंगचेंद जोंगा आपको याद होगा कि यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जो मिक्स्ड है ना, वो एकमात्र खंगचेंद जोंगा सिक्किम में है। नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश की निम्नलिखित में से कौन सी पेंटिंग पुराणों के दृश्यों को चित्रित करती है? मंडी पेंटिंग्स, गुलेर कांगड़ा शैली चित्र, Garhwal paintings, Kullu paintings. Question number 23, ठीक है। तो आपको याद होगा आर्ट एंड कल्चर से सवाल पूछे जाएंगे तो क्या है? कुल्लू पेंटिंग से ये, क्या भाई कुल्लू पेंटिंग से ये देख सकते हो। तो कुल्लू शैली में चित्रकला की शैली इसकी प्रतिष्ठित सुंदरता की एक उत्कृष्ट अभिव्यक्ति है, हिमाचल प्रदेश में पाई जाती है, पुराणों के दृश्यों को चित्रित करती है, उनमें से एक चित्र ये है। अब पता नहीं ये ब्याह का चित्र है या देवी का चित्र है, कह नहीं सकते हैं कि माता का चित्र है, लेकिन एक चित्र ये देखने को मिलता है, बहुत खूबसूरत है ना। नेक्स्ट, कौन सा देश विजडन क्रिकेटर्स अलामन अल्मानाक को प्रकाशित करता है, जिसे अक्सर क्रिकेट की बाइबिल कहा जाता है? ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण Africa, New Zealand, United Kingdom. Question number 24 बताइए।
तो कौन सा देश विजडन क्रिकेटर्स अल्मनाक को प्रकाशित करता है भाई? यूके, यूनाइटेड किंगडम। इसका नाम जॉन विजडन के नाम पर रखा गया, उन्हें लिटिल वंडर के नाम से जानते हैं। और प्रत्येक विजडन जो अल्मनाक में पिछले कैलेंडर वर्ष में खेले गए सभी अंतरराष्ट्रीय क्रिकेटर का विवरण होता है कि एक साल में उन्होंने वनडे में, टेस्ट में, अब तो टी ट्वेंटी में कितना स्कोर रहा है, ठीक है, या बॉलर की परफॉर्मेंस क्या रहे हैं, सबकी चर्चा होती है इसे। नेक्स्ट भाई, जो जन्मदाता क्रिकेट का है वही तो रहेगा फादर ऑफ क्रिकेट। कौन सी नदी पश्चिमी घाट की ब्रह्मगिरी श्रेणी से निकलती है? Which one of the following rivers originates in Brahmagiri range of Western Ghat? Question number 25 बताइए। तो ब्रह्मगिरी रेंज से निकलती कौन है? कावेरी। गोदावरी कहां से निकलेगी? तो आपको गोदावरी की बात करें नासिक से निकलती है। ताप्ती की बात करें तो बैतूल डिस्ट्रिक्ट, बैतूल मुल्ताई तो मध्य प्रदेश में है। और कृष्णा बताओ, कृष्णा कहां से निकलती है? कृष्णा कहां से निकलती है? कावेरी को दक्षिण भारत की गंगा और गोदावरी को दक्षिण की गंगा कहते हैं, कंफ्यूज मत करना। हाँ, नासिक त्र्यंबकम प्लेट्यू। कृष्णा, कृष्णा महाबलेश्वर से, कृष्णा कहां? महाराष्ट्र महाबलेश्वर से, ठीक है, याद रखिएगा। डैश एक आउटपुट डिवाइस है जो विभिन्न रंगों की निरंतर लाइनों का उत्पादन करता है। Daisy wheel printer, plotter, drum printer, chain printer. Question number 26 बताइए क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 26 क्या होगा? ये प्लॉटर, क्या ये प्लॉटर है, है ना, बहुत बढ़िया, सबके जवाब सही है। प्लॉटर का उपयोग निरंतर रेखाओं को खींचने के लिए किया जाता है। एक प्लॉटर एक प्रिंटर है जो एक या अधिक स्वचालित पेन के साथ कागज पर लाइन ड्राइंग करने के लिए कंप्यूटर से कमांड को रीड करता है, पढ़ता है। क्या होगा? प्लॉटर। आगे देखिए, पूना में होम रूल आंदोलन किसने शुरू किया था? Question number 27। Who started the home rule movement in Poona? Poona में होम रूल आंदोलन किसने शुरू किया? Annie Besant, Mahatma Gandhi, Bal Gangadhar Tilak, Subramanian Swamy. Question number 27। तो पूना शर्त लगा दिया आपको, पूना बताना है, तो पुणे में बाल गंगाधर तिलक अप्रैल के महीने में, अप्रैल 1916 में। और अगर बोलता मद्रास के अडियार में जो सितंबर में, सितंबर में 1916 में, तब एनी बेसेंट जो साथ में सुब्रमण्यम स्वामी भी थे, साथ में सुब्रमण्यम स्वामी भी थे, तो तिलक साहब है, है ना। तो होम रूल आंदोलन की शुरुआत बाल गंगाधर तिलक द्वारा अप्रैल 1916 में पूना में की गई और इसकी शुरुआत एनी बेसेंट और सुब्रमण्यम स्वामी ने की थी सितंबर 1916 में अडियार में। कहां पे? मद्रास अडियार में, ठीक है। नेक्स्ट, ढिमसा किस राज्य का आधिकारिक लोक नृत्य है? Dhimsa is an official folk dance of which state? Karnataka, Maharashtra, Madhya Pradesh, Andhra Pradesh, Rajasthan. Question number अट्ठाईस, ट्वेंटी एट। बताइए यार, रोज बोलना पड़ता है कि भाई लाइक कर दो, कम से कम मजा आता है तो, मतलब रोज भूल जाते हो बताओ। हाँ यार, मंदिर जाते हैं तो वहां घंटी को बजाना भूलते हैं क्या? यहाँ भी तो घंटी को ये क्लिक करना होता है बस। एक बार जैसे मंदिर में घुसे भाई, वीडियो देखने के लिए एक बार लाइक कर दो भाई, थोड़ा सा, रोज बोलना पड़ता है। ढिमसा की बात करें मेरे भाई, आंध्र प्रदेश से, कर्नाटक से यक्षगान, यक्षगान, महाराष्ट्र तमाशा, लावणी, है ना, राजस्थान में कलबेलिया, राजस्थान कलबेलिया। तो ढिमसा नृत्य पुरुषों और महिलाओं दोनों के लिए है। ये पता है क्यों करते हैं? कि पड़ोसी गांव के बीच दोस्ती स्थापित करने के लिए किया जाता है और ये मार्च और अप्रैल के महीनों में किया जाता है। ये देख सकते हो आप, ये ढिमसा है ना, ये ढिमसा है। ये मेल फीमेल दोनों करती हैं, पास के पड़ोसी गांव से बिल्कुल रिश्ते को निभाने के लिए ऐसा किया जाता है, ये ढिमसा, ठीक है। क्लियर है भाई? बढ़े आगे, देख लिया ढिमसा नृत्य करते हुए महिलाओं को आंध्र प्रदेश की। चलिए आगे बढ़िए। किस उत्तक में भारी मोटी दीवारें देखने को मिलती है? Which tissue has has heavily heavily thickened, बहुत मोटी, तो sclerenchyma, parenchyma, aerenchyma, collenchyma. Question number उनतीस। अच्छा, ये नास्तिक इसलिए घंटे नहीं बजाते, सही कह रहे हो, सही कह रहे हो, नास्तिक होंगे इसलिए घंटे नहीं बजाते हैं ना। तो किस उत्तक में भारी मोटी दीवारें हैं? स्क्लेरेन्काइमा में। Option number one is correct. तो स्क्लेरेन्काइमा समर्थन उत्तक विभिन्न प्रकार के कठोर ऊडी कोशिकाओं से बना होता है, बिल्कुल हार्ड ऊडी कोशिका होती है, बिल्कुल, है ना, मोटी होती है। बैंकिंग लोकपाल की नियुक्ति कौन करता है? क्वेश्चन नंबर तीस, who appoints the banking ombudsman? राष्ट्रपति, prime minister, parliament, reserve bank of India. Question number तीस बताइए। Who appoints the banking ombudsman? Banking Lokpal की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं, प्रधानमंत्री करते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक करता है या संसद करती है?
देखो दो चीजें हैं, अगर यहां पे बैंकिंग लोकपाल ना होता, सीधा लोकपाल होता, जो पिनाकी चंद्र घोष है, पिनाकी चंद्र घोष है, उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करेंगे, इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करेंगे। लेकिन बैंकिंग लोकपाल में राष्ट्रपति को क्या मतलब है बताओ, राष्ट्रपति को क्या मतलब है? क्या होगा भाई? आरबीआई करेगा। कौन करेगा? आरबीआई करेगा। अगर पिनाकी चंद्र घोष की बात करते, लोकपाल की बात करते तो राष्ट्रपति करते। कौन करेगा? आरबीआई करेगा। यानी अब ये देख सकते हो कि बैंकिंग लोकपाल की नियुक्ति आरबीआई करता है। बैंकिंग लोकपाल योजना बैंकों के ग्राहकों की शिकायतों का निदान करने के लिए आरबीआई द्वारा किया जाता है। और कब लागू किया गया ये ईयर जरूर याद रखिएगा, 14 जून 1995 को। 14 जून 1995 से देश भर में लागू कर दी गई और 15 क्षेत्रों में नियुक्त किए जा चुके हैं। 15 क्षेत्रों में कहां कहां? तो नई दिल्ली, भोपाल, बेंगलुरु, चंडीगढ़, हैदराबाद, मुंबई, पटना, जयपुर, कानपुर, गुवाहाटी, भुवनेश्वर, चेन्नई, कोलकाता, अहमदाबाद, त्रिवेंद्रम यानी केरल में की गई है। अब इसका निपटारा कितनों दिन के भीतर किया जाएगा? अगर बैंक 2 माह के भीतर नहीं करता है तब बैंकिंग लोकपाल के पास हम चले जाएंगे। इससे कितने ज्यादा सवाल आप निकाल सकते हो मेरे भाई, ठीक है। लेकिन याद रखिएगा, बैंकिंग लोकपाल के दायरे से रीजनल रूरल बैंक जो Rrb है उसे बाहर रखा गया है। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक इसके दायरे से बाहर रखे गए हैं, याद रखिएगा, ठीक है। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक इसके दायरे से बाहर रखे गए हैं। क्लियर है, समझ में आ गया? चलिए, तो आज की सेवा यहीं तक। उम्मीद करते हैं कि 30 सवाल में बिल्कुल 50 सवाल के बराबर, 60 सवाल के बराबर आप एक्सप्लेनेशन से देखते ही हो, है ना। सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक वाइक ठोक के जाना। ये पीडीएफ आपको मिलेगा कहां? मेरे Telegram channel GS by Rohit sir underscore Unacademy, वहां पे आपको मिल जाएगा पीडीएफ, ठीक है। इसके अलावा अगर आपकी तैयारी अभी भी आधी अधूरी है तो 3 माह का Subscription लेके रेलवे का जबरदस्त तरीके से तैयारी करिए, है ना। ये देख सकते हो जो 8 तारीख से शुरू हुआ है, 12:40 पे टाइमिंग है। इसके बाद मॉक लेकर आएंगे जो आपके लिए बहुत जबरदस्त होगा, ठीक है।
आप इसके अलावा हमारे साथ जुड़ सकते हो SSC वाले क्लास में जो 30 मार्च से शुरू हुआ है 5 पीएम पे। इसके अलावा SSC में जितने सारे क्लासेस हैं वो मिल जाएंगी, क्योंकि एक Subscription से आपके दरवाजे खुल जाते हैं सारे SSC के क्लासेस के। हमारे स्पेशल क्लास के जो शेड्यूल 8 बजे सुबह मिलते हैं SSC के लिए, 10:05 पे रेलवे और group d के लिए 50 सवाल आप देखते हो, ठीक है। 6:05 पे स्टैटिक जीके और 7:05 पे NCERT science top 40 question, 4 special class आपकी शेड्यूल है, ठीक। चलिए तो मिलेंगे फिर नए क्लास में। सेशन अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ठोक के जाना। तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। शुक्रिया।